Rk Maurya commerce classes की ओर से आज की इस क्लास के माध्यम से आपके लिए रोकड़ प्रवाह विवरण, कैश फ्लो स्टेटमेंट वाला चैप्टर लेकर आए हैं। आपको ध्यान देना है, इसके पहले मैंने आपको पढ़ा दिया है कोष प्रवाह विवरण। कोष प्रवाह विवरण को इंग्लिश में फंड फ्लो स्टेटमेंट कहते हैं। कोष प्रवाह विवरण में मैंने पहले आपको पूरा का पूरा थ्योरी बताया, थ्योरी के बाद मैंने नियम बताए, नियम के बाद मैंने आपके लिए कई क्वेश्चन सॉल्व कराए जो आपके पेपर में पूछे जा सकते हैं। उसी प्रकार मैं रोकड़ प्रवाह विवरण की पहली थ्योरी बताऊंगा, फिर नियम बताऊंगा, नियम बताने के बाद एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करके मैं आपके सामने रखूंगा। जो छात्र पूरी वीडियो देखना चाहते हैं, पूरे अकाउंटिंग Bcom एमकॉम के किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हैं, हमारे दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करेंगे। उनके लिए पेड क्लास उपलब्ध है। जो पूरे पूरी की पूरी अकाउंटिंग पढ़ना चाहते हैं, पूरे के पूरे इनकम टैक्स पढ़ना चाहते हैं, कॉरपोरेट टैक्स पढ़ना चाहते हैं, अर्थात Mcom और Bcom के सभी सब्जेक्ट हमारे यहाँ उपलब्ध हैं। लेकिन पूरी वीडियो के लिए मैं चार्ज लेता हूँ, जो कि हमारा निर्धारित शुल्क है। आपको ध्यान देना है, रोकड़ प्रवाह विवरण कहते किसे हैं, इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। आपको पता है, कोई भी व्यवसाय है, कोई भी व्यवसाय है, व्यवसाय में रोकड़ की मुख्य भूमिका होती है। रोकड़ का मतलब होता है कैश की मुख्य भूमिका होती है। बिना किसी कैश के, बिना कैश के, बिना रोकड़ के कोई व्यापार संचालित ही नहीं किया जा सकता। आपको ध्यान देना है, रोकड़ प्रवाह विवरण किसे कहते हैं। रोकड़ प्रवाह विवरण का मतलब होता है कोई भी व्यवसाय हो, बिना रोकड़ के यानी कि बिना कैश के व्यवसाय संचालित ही नहीं किया जा सकता। जिस प्रकार मनुष्य को जीवित रहने के लिए रक्त दौड़ना, शरीर में रक्त का संचार होना जरूरी है, उसी प्रकार किसी भी व्यवसाय के लिए धन का होना, वित्त का होना या मुद्रा का होना, जिसे हम कहते हैं रुपये का होना या कैश का होना जरूरी है। बिना कैश के कोई व्यवसाय चल नहीं सकता। जिस दिन मनुष्य के नाड़ी से खून बहना बंद हो जाएगा, उस दिन मनुष्य जीवित नहीं रहेगा। उसी प्रकार जिस दिन व्यवसाय में कैश नहीं रहेगा, उस दिन से व्यवसाय का अस्तित्व ही नहीं रहेगा।
तो हमारे पास किताब है, डॉक्टर के एल गुप्ता इसके लेखक हैं। आपके पास किसी भी राइटर की बुक हो, चैप्टर आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट या फंड फ्लो स्टेटमेंट पूरा का पूरा नियम वही मिलेगा। क्वेश्चन जो सॉल्व करेंगे उसमें थोड़े थोड़े अमाउंट में अंतर रहते हैं और कोई अंतर नहीं रहता किसी भी बुक में। क्या कहा है इन्होंने रोकड़ प्रवाह विवरण के बारे में, थोड़ा चर्चा करते हैं। कह रहा है प्रत्येक व्यवसाय के संचालन में रोकड़ की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। प्रत्येक व्यवसाय के संचालन में रोकड़ की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। व्यावसायिक क्रियाओं के परिणामों का विश्लेषण करते समय हमें यह ज्ञात करना होता है लेखांकन अवधि के प्रारंभ में कितना रोकड़ था और अंत में कितना रोकड़ है। इनमें परिवर्तन लाने में रोकड़ प्रवाह की स्थिति क्या रही, किन स्रोतों से रोकड़ आया और किन स्रोतों पर रोकड़ गया। कोई भी व्यवसायिक संस्था हो, कोई भी फर्म हो, कोई भी कंपनी हो, कोई भी व्यवसाय हो, आपको सबसे पहले पता करना है कि पहले से रोकड़ के रुपया था, कितना रुपया था, और पूरे साल व्यवसाय चला। वर्ष के अंत में जैसे बैलेंस शीट बनती है, प्रॉफिट लॉस बनता है, वर्ष के अंत में बैलेंस शीट के एसेट्स में दिखाया जाता है कितने की एसेट्स बची हुई है, कहां कहां से पैसा आया है, कहां कहां पैसा गया है। इसी बात की हम चर्चा करेंगे रोकड़ प्रवाह विवरण के अंतर्गत, कैश प्रवाह विवरण के अंतर्गत। आपको ध्यान देना है पैसा कहां कहां से आया है और कहां कहां पर गया है। कोई दिक्कत नहीं, मैंने लिखा है, मेहनत से मैंने लिखा है, इसे आपको अपनी कॉपी में जरूर लिखना है। ध्यान दीजिएगा, हमारी पूरी बातों को समझिएगा, एक एक प्रश्न आप सॉल्व कर लेंगे। आसे बहुत पूछता है पेपर में, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में आसे बहुत पूछता है। रोकड़ प्रवाह विवरण होता क्या है, इतनी देर मैंने आपको बताया, अगर आप उतना ही समझ लेंगे तो रोकड़ प्रवाह विवरण के अंतर्गत आप लिख लेंगे। क्या कह रहा है, रोकड़ प्रवाह विवरण किसी उपक्रम की रोकड़ की स्थिति में परिवर्तन के कारणों को स्पष्ट करता है। ध्यान से सुनिए फिर से, रोकड़ प्रवाह विवरण किसी उपक्रम का मतलब होता है कोई भी व्यवसायिक संस्थान हो, कोई भी कंपनी हो, कोई भी फर्म हो, कोई भी उद्योग हो, रोकड़ की स्थिति में परिवर्तन, रोकड़ की स्थिति में परिवर्तन का मतलब होता है रोकड़ कम भी हो सकता है और रोकड़ बढ़ भी सकता है। आपको ध्यान देना है, कोई भी व्यवसाय हो, रोकड़ में कमी भी आती है, रोकड़ में वृद्धि भी होती है। इसी चीज को स्पष्ट करता है कि परिवर्तन क्यों हुआ, पैसा गया कहां, आया कहां से, इसी चीज को स्पष्ट करता है। फिर समझो, रोकड़ प्रवाह विवरण किसी उपक्रम की रोकड़ की स्थिति, कोई भी उपक्रम हो, हमारी दुकान है, हमारी कंपनी है, हमारी कंपनी में पैसा आया, पैसा गया, क्यों ऐसा हुआ, उसके परिवर्तन के कारणों को स्पष्ट करता है। आपको ध्यान देना है, कोई व्यवसाय है, बिना व्यवसाय, बिना रोकड़ के कोई व्यवसाय चल नहीं सकता। रोकड़ जहां जहां से आया हो, जहां जहां से गया हो, इसी बात का तो हमें अध्ययन करना है। अब समझो, जिन व्यवहारों से, व्यवहारों का मतलब होता है लेन देन, ट्रांजैक्शन, रोकड़ में वृद्धि होती है उसे कैश इनफ्लो कहा जाता है। जिन व्यवहारों से, जिन व्यवहारों से रोकड़ में वृद्धि होती है उसे कैश इनफ्लो कहा जाता है। कैश इनफ्लो का मतलब होता है रोकड़ अंतर्वाह। अंतर्वाह का मतलब कहां कहां से रोकड़ आया हुआ है। कैश इनफ्लो का मतलब फिर समझिए, कहां कहां से रोकड़ आया हुआ है। रोकड़ आएगी तभी तो रोकड़ में वृद्धि होगी। अब अगला समझिए, जिन व्यवहारों से, व्यवहारों का मतलब होता है लेन देन, रोकड़ में कमी होती है, कमी आती है, उसे कैश आउटफ्लो कहा जाता है। एक बार आप फिर से समझ लीजिए, फिर से समझने का तात्पर्य यह है कि रोकड़ प्रवाह विवरण के अंतर्गत हम किसी उपक्रम के रोकड़ की स्थिति और उसमें परिवर्तन के कारण को पढ़ेंगे। कोई भी उपक्रम हो, कोई भी व्यवसायिक संस्था हो, आपके यहाँ कोई उपक्रम हो, आपके घर में कोई दुकान हो, आपके पड़ोस में कोई दुकान हो ना, इसी बात का अध्ययन किया जाएगा कि रोकड़ में परिवर्तन क्यों हुआ। पैसा बढ़ा, वृद्धि हुई है तो कैश इनफ्लो कहा जाता है। पेपर में पूछ लेता है रोकड़ अंतर्वाह क्या है, कैश इनफ्लो क्या है, कैश आउटफ्लो क्या है, पेपर में पूछ लेता है। तो आपको बताना है कहां कहां से आएगा, जहां जहां से जाएगा। आएगा तो वृद्धि होगी, जाएगा तो कमी होगी। आएगा तो कैश इनफ्लो बोलेंगे, जाएगा तो कैश आउटफ्लो बोलेंगे।
अभी आप और आगे पढ़ लेंगे तो और आप, अब जब आप क्वेश्चन वगैरह लगा लेंगे तो आप और बड़ी परिभाषा लिख सकते हैं। आगे क्या है, ए एस थ्री का मतलब होता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड तीन, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री, लेखांकन प्रमाप थ्री नियम है, कानून है, जिसके अनुसार रोकड़ प्रवाह तीन क्रियाओं में वर्गीकृत किया जाता है। रोकड़ का जो प्रवाह होता है, प्रवाह का मतलब चाहे आए चाहे जाए ना। पहला होता है परिचालन क्रियाएं। परिचालन क्रियाओं का मतलब होता है कोई भी व्यवसायिक संस्थान हो, वहां पर क्रय होता है, विक्रय होता है, मतलब रोकड़ आता है जाता है। जो व्यवसायिक संस्थान होता है, चाहे सेवा का प्रयोग किया जाए, चाहे जहां सेवाएं दी जाती हैं, जहां जहां वस्तुओं का क्रय विक्रय हुआ जाता है, सेवाओं का क्रय विक्रय होता है, तो उसे परिचालन क्रियाओं के अंतर्गत रखा जाएगा। वस्तुओं का क्रय विक्रय होता है तो उसे परिचालन क्रियाओं के अंतर्गत रखा जाएगा। विनियोजन क्रियाओं का मतलब क्या होता है? विनियोजन क्रियाओं का मतलब होता है कि विनियोग किया जाता है, अपने पैसे को बाजार में लगाया जाता है, बाजार में जमा किया जाता है। कंपनी अंश खरीदती है, उपक्रम डिबेंचर खरीदते हैं, किसी को उधार देते हैं। वित्तीय क्रियाओं का मतलब होता है, वित्तीय क्रियाओं का मतलब होता है फाइनेंशियल जो पोजीशन होती है उसके अंतर्गत वित्तीय क्रियाएं आती हैं, जिसे किसी को पैसा दिया, किसी से पैसा लिया, तमाम क्रियाएं होती हैं वित्तीय क्रियाएं में। आपको अलग-अलग एक-एक पॉइंट को, एक-एक टॉपिक को अच्छे से पढ़ाया जाएगा। मैं इसमें हो सकता हो कम बता रहा हूं, विनियोजन का मतलब क्या हुआ, परिचालन का मतलब क्या हुआ, वित्तीय का मतलब क्या हुआ, लेकिन जब आप पूरा का पूरा पढ़ेंगे ना, एक एक नियम मिलेगा आपको, और पूरा नियम मैं बताने वाला हूं आने वाले वीडियोज में। अगला क्या है, रोकड़ प्रवाह विवरण को रोकड़ में परिवर्तन के कारण। रोकड़ प्रवाह विवरण को रोकड़ में परिवर्तन क्यों हुआ, रोकड़ में परिवर्तनों के कारण का विवरण अथवा रोकड़ के आधार पर वित्तीय स्थिति में परिवर्तन का विवरण भी कहा जाता है। मतलब रोकड़ प्रवाह विवरण का नाम दे दिया इन्होंने। रोकड़ में परिवर्तन के कारणों का जो विवरण बनाया जाता है उसे क्या कहा जाता है, रोकड़ प्रवाह विवरण। अगला है रोकड़ के आधार पर वित्तीय स्थिति में परिवर्तन, तो उसे क्या कहा जाता है, रोकड़ प्रवाह विवरण। ये रोकड़ प्रवाह विवरण के दोनों और नाम हैं, इससे आपको ज्यादा कोई मतलब नहीं है, थोड़ा समझ लीजिए बस। एक बार फिर से बताना चाहते हैं, कॉपी में जरूर लिखिएगा। अगला कह रहा है रोकड़ प्रवाह विवरण के उद्देश्य या प्रयोग, मतलब रोकड़ प्रवाह का, रोकड़ प्रवाह विवरण का उद्देश्य क्या होता है, इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, अथवा रोकड़ प्रवाह विवरण के लाभ या महत्व, रोकड़ प्रवाह विवरण के लाभ क्या हैं, रोकड़ प्रवाह विवरण के महत्व क्या हैं, इस बात की चर्चा भी हम करेंगे, इस बात को भी हम पढ़ेंगे।
पेपर में बहुत पूछा जाता है, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन और लॉन्ग टाइप क्वेश्चन दोनों के अंतर्गत आप किसी भी ईयर का मॉडल पेपर उठा के देख लेंगे, जो मैं बताऊंगा वही पेपर में आएगा, ये मेरी गारंटी है। पहला कह रहा है भाई लाभ पूछे तब भी यही लिखना है, उद्देश्य पूछे तब भी यही लिखना है, प्रयोग पूछे तब भी यही लिखना है, महत्व पूछे तब भी यही लिखना है। पहला, रोकड़ स्थिति का विश्लेषण। रोकड़ प्रवाह विवरण का प्रयोग किस लिए किया जाता है कि व्यवसाय में रोकड़ की स्थिति क्या है, रोकड़ में कमी हुई है कि रोकड़ में वृद्धि हुई है। थोड़ा किताब का भी यूज कर लेते हैं तो आपको ज़्यादा और बता देते हैं। कह रहा है रोकड़ प्रवाह विवरण में फर्म के रोकड़ शेष की कमी या वृद्धि के कारणों को स्पष्ट करता है। कुछ दशाओं में हो सकता है लाभ होते हुए भी रोकड़ में कमी हो जाए, कुछ दशाओं में ऐसा होता है लाभ कम होते हुए भी रोकड़ बढ़ जाए। ध्यान दीजिएगा, बेहद आसान है। रोकड़ स्थिति का विश्लेषण का मतलब क्या होता है? जो व्यवसाय की रोकड़ स्थिति है कम हुई है उसका विश्लेषण करता है, वृद्धि हुई है उसका विश्लेषण करता है। ध्यान दीजिएगा, कभी-कभी ऐसा होता है लाभ कम हो तब भी रोकड़ बढ़ जाता है, कभी-कभी ऐसा होता है लाभ कम ज़्यादा हो तो रोकड़ कम हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। ध्यान दीजिएगा एक एक। अल्पकालीन रोकड़ नियोजन व प्रबंध। अल्पकालीन रोकड़ नियोजन व प्रबंध का मतलब क्या होता है? अल्पकाल में रोकड़ की प्लानिंग कैसे की जाए, रोकड़ मतलब कैश का मैनेजमेंट कैसे किया जाए, कहां पर खर्च किया जाए, कहां पर प्रयोग किया जाए, इस बात को हम लोग ध्यान देते हैं। क्या दिया है? कह रहा है रोकड़ प्रवाह अल्पकालीन वित्तीय नियोजन एवं प्रबंध का एक उपयोगी आधार है। रोकड़ की कमी या आधिक्य की स्थिति को स्पष्ट करता है, जिसके आधार पर रोकड़ के अल्पकालीन विनियोग रोकड़ में अल्पकालीन कमी के साख का प्रबंध करता है। ध्यान दीजिएगा, अल्पकालीन में रोकड़ का प्रबंध कैसे किया जाए, रोकड़ का नियोजन प्लानिंग कैसे की जाए, इस बात का अध्ययन करता है। अगला होता है तरलता का मूल्यांकन। तरलता के मूल्यांकन का मतलब होता है रोकड़ तरल है, जिसको रोकड़ दोगे, जिसको कैश दोगे वह स्वीकार कर लेगा। आप किसी भिखारी को कैश दोगे तो वह स्वीकार कर लेगा। आप किसी बड़े व्यक्ति को दोगे जिसके पास पैसा है वह भी स्वीकार कर लेगा। आप किसी पागल को दोगे, किसी छोटे बच्चे को दोगे, तब भी रोकड़ को लोग स्वीकार कर लेते हैं।
क्यों स्वीकार कर लेते हैं? क्योंकि रोकड़ तरल है, जिसको देते हैं वो स्वीकार कर लेता है, वह उसे प्रयोग करने की उसके अंदर क्षमता होती है, उससे वस्तुओं का व सेवाओं का क्रय व विक्रय कर लेता है। इन्होंने भी यही कहा है, तरलता का आशय तालु दायित्व, चालू दायित्वों को समय पर भुगतान करने की योग्यता से है। मतलब कि किसी को आप देंगे, क्रेता को देंगे, विक्रेता को देंगे, किसी को देंगे, आपको क्रेता विक्रेता लिखना है, भिखारी उखारी नहीं लिखना है, मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूं। तो तरलता किसी को देंगे तो अपना स्वीकार कर लेता है, इसीलिए तरलता का मूल्यांकन किया जाता है कि व्यवसाय की तरलता स्थिति क्या है। अगला है विभिन्न क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह का विश्लेषण। विभिन्न क्रियाएं होती हैं व्यवसाय में, क्रय होता है, विक्रय होता है, व्यय होते हैं, हानियां होती हैं, आय होता है, लाभ होता है। रोकड़ प्रवाह का विश्लेषण कर लिया जाता है इसी के आधार पर। ठीक है, अगला कह रहा है परिचालन परिणामों की तुलना। परिचालन परिणामों की तुलना का मतलब क्या है? विभिन्न उपक्रमों की परिचालन कुशलता की तुलना मूल्यांकन सरलता से हो सकती है। ध्यान दीजिएगा, कोई भी व्यवसाय है, कोई भी फर्म है, कोई भी संस्था है, कोई भी कंपनी है, अगर उसके पास रोकड़ है, कैश है ना, तो उसकी तुलना कर ली जाएगी, इसकी योग्यता क्या है, इसको चलाने में तुलनात्मक अध्ययन कर लिया जाएगा कि इसकी, इस व्यवसाय की योग्यता क्या है, इस व्यवसाय के पास, इस फर्म या संस्था या कंपनी के पास कितनी मात्रा में रोकड़ हमारे पास बचा हुआ है, इसका अध्ययन कर लिया जाता है। नीतियों के निर्धारण में सहायक। नीतियों के निर्धारण में सहायक का मतलब होता है कोई भी व्यवसाय हो, वहां पर नीतियों का जो निर्धारण किया जाएगा, वहां पर जो प्लान बनाए जाएंगे, नीतियां बनाई जाएंगी, वहां पर रोकड़ रहेगा तब नीति बनेगी। कोई व्यवसाय हो, व्यवसाय का मुख्य अंग क्या है? रोकड़। रोकड़ से ही प्लान बनते हैं, रोकड़ से ही रीतियां व नीतियां निर्धारित होती हैं, क्योंकि पैसा सब कुछ है, पैसे के बिना व्यवसाय की एक्टिविटी नहीं हो सकती। रोकड़ प्रवाह के भावी अनुमान में सहायक। जैसे आप रोकड़ प्रवाह इस साल का तैयार करेंगे तो आपको उसी के आधार पर भविष्य में आने वाली रोकड़ की स्थिति के बारे में जानकारी प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, भविष्य में अनुमान आप लगा सकते हैं। अगला है बाहरी पक्षों के लिए उपयोगी। बाहरी पक्षों के लिए उपयोगी क्यों होता है? जैसे हमारा लेनदार है, हमारा, हमने कहीं से उधार सामान खरीदा है तो उसको हम तुरंत पैसा पेमेंट भी कर सकते हैं। इसीलिए कह रहा है कि बाहरी पक्षकारों के लिए उपयोगी, इन्होंने कहा है, इन्होंने भी वही कहा है, रोकड़ प्रवाह विश्लेषण के आधार पर विनियोक्ता, ऋणदाता अन्य बाहरी कंपनी की वित्तीय स्थिति का विश्लेषण करते हैं, उनमें विनियोग करने या ऋण देने के संबंध में निर्णय ले लेते हैं। किसी को पैसा देना है तो आप बाहरी पक्षकारों को दे सकते हैं, विनियोग कर सकते हैं, लोन दे सकते हैं। मैंने आपको बताया रोकड़ प्रवाह विवरण से आशय, रोकड़ प्रवाह विवरण तीन प्रकार वर्गीकृत किया जाएगा, तीन प्रकार से क्वेश्चन सॉल्व होंगे, सब मिला के बाद में एक बार में आ जाएंगे, वो बात की बात है। उस इसका प्रयोग कहाँ कहाँ कर पर किया जाएगा। अब आपको पढ़ना है रोकड़ प्रवाह विवरण एवं कोष प्रवाह विवरण में अंतर, इसको ध्यान में रखना है। रोकड़ प्रवाह विवरण और कोष प्रवाह विवरण में अंतर क्या होता है। पहला अवधारणा, अंग्रेजी में कहते हैं कॉन्सेप्ट, मेन बिंदु क्या है, कॉन्सेप्ट क्या, कहां से पकड़ेंगे इसको हम। रोकड़ प्रवाह विवरण जो होता है, रोकड़ या रोकड़ तुल्य का अध्ययन किया जाएगा इसमें। रोकड़ मतलब जो कैश, वास्तव में गल्ले में पैसा रखा हो, बैंक में पैसा रखा हो, इसे बोलते हैं रोकड़। रोकड़ के समान, जैसे कैश, बैंक, चेक, चेक वगैरह ये सब क्या माना जाएगा, रोकड़ के समान माना जाएगा। मतलब कि जो रोकड़ हो जिसे लोग स्वीकार कर लें रोकड़ के रूप में। का कोष प्रवाह विवरण में अंतर क्या होता है, यहां पर हम लोग किसका अध्ययन करेंगे, इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है, कार्यशील पूंजी, वर्किंग कैपिटल। वर्किंग कैपिटल के लिए मैंने फार्मूला आपको बताया है, current assets minus current liability, working capital का फार्मूला बताया है, ठीक है। अर्थात रोकड़ प्रवाह विवरण में रोकड़ एवं रोकड़ से तुल्य, रोकड़ के समान, इसे बोलते हैं cash and cash equivalent, cash के समान। कोष प्रवाह में कार्यशील पूंजी, कार्यशील पूंजी का मतलब होता है current assets, current assets minus current liabilities का अध्ययन करेंगे, ये मेन कॉन्सेप्ट होता है हमारा। अगला है लेखांकन का आधार। लेखांकन का आधार क्या होता है, रोकड़ प्रवाह विवरण में रोकड़ के आधार पर किया जाता है, मतलब कैश जो होती है। कोष प्रवाह विवरण में उपार्जन, उपार्जन का मतलब जो अर्जित आय है उसके आधार पर की जाती है। अगला है कारणों का स्पष्टीकरण। रोकड़ प्रवाह विवरण में रोकड़ के शेषों एवं परिवर्तन के कारण को दर्शाया जाता है। भैया रोकड़ शेष पहले कितना, पहले कितना था, बाद में कितने का बचा है और क्यों ऐसा कम ज़्यादा हुआ है, इसका कारण दर्शाया जाता है। कोष प्रवाह विवरण में नेट वर्किंग कैपिटल में परिवर्तन के कारण को दर्शाया जाता है। नेट वर्किंग कैपिटल का कारण क्यों बढ़ा हुआ है, क्यों कम हुआ है, क्यों ज़्यादा हुआ है, जैसे मैंने आपको नेट वर्किंग कैपिटल निकालना बताया था। कैसे निकालते हैं, मैंने बताया था ना, संपत्ति बढ़े तो बढ़ने वाले में, संपत्ति घटे तो घटने वाले में, दायित्व बढ़े तो घटने वाले में, घटे तो बढ़ने वाले में, उल्टा करते हैं। हमने आपको नेट वर्किंग कैपिटल निकालना बताया है। अगला है रोकड़ शेष।
रोकड़ शेष, रोकड़ प्रवाह विवरण में रोकड़ के प्रारंभिक एवं अंतिम शेषों को दिखाया जाता है। उस अवधि में कमी या वृद्धि की राशि के साथ मिलान किया जाता है। अगर रोकड़ में कोई कमी हुई है, रोकड़ में कोई वृद्धि हुई है, उसका मिलान किया जाता है। कोष प्रवाह विवरण में रोकड़ शेषों को कार्यशील पूंजी के विवरण में दिखाया जाता है। ध्यान दीजिएगा, रोकड़ प्रवाह विवरण में प्रारंभिक एवं अंतिम को दिखाया जाता है, उस अवधि में कमी या वृद्धि का मिलान किया जाता है, जबकि कोष प्रवाह विवरण में रोकड़ शेषों को कार्यशील पूंजी में विवरण को दिखाया जाता है। दीर्घकालीन एवं अल्पकालीन, दीर्घकालीन व अल्पकालीन क्या होता है? रोकड़ प्रवाह विवरण अल्पकालीन वित्तीय विश्लेषण है, क्योंकि अल्प समय में परिवर्तित होता रहता है, बहुत जल्द रोकड़ परिवर्तित होता रहता है, किसी भी व्यवसाय का हो, कमी भी हो जाएगी, वृद्धि भी हो जाएगी, पर डे होती है ये चीज़। तो कोष प्रवाह विवरण जो होता है दीर्घकालीन वित्तीय विश्लेषण है। दीर्घकालीन वित्तीय विश्लेषण क्यों है? क्योंकि इसमें करंट का भी होता है और फिक्स का भी होता है। फिक्स संपत्तियां जो होती हैं कुछ समय तक की फिक्स होती हैं, तो इसीलिए मैंने आपको बताया कहां तक दीर्घकालीन एवं अल्पकालीन वित्तीय आपको ध्यान देना है। छः नंबर तक पढ़ने के बाद हमारी बुक में सातवां नंबर दिया है और आठवां नंबर दिया है, इसको हम पढ़ देते हैं। आप अपनी आवश्यकता अनुसार, अपनी सुविधा अनुसार अपनी कॉपी में लिख भी लीजिएगा। कह रहा ध्यान केंद्रण, ध्यान केंद्रण में रोकड़ प्रवाह विवरण एक लेखांकन अवधि में व्यवसाय के परिचालन, जैसे इसको बोला, व्यवसाय के विनियोजन, व्यवसाय के वित्तीय क्रियाओं पर क्या प्रभाव पड़ रहा है उस पर ध्यान केंद्रित करता है। फिर सुनिए, रोकड़ प्रवाह विवरण परिचालन क्रियाओं, विनियोजन क्रियाओं, वित्तीय क्रियाओं में परिवर्तन क्या हो रहा है उसको ध्यान में रखता है। कोष प्रवाह विवरण कार्यशील पूंजी पर ध्यान होता है आपका, इसमें इन चीजों तीनों पर होता है। उसमें किस पे होता है? कोष प्रवाह जो हम लोग पढ़ चुके हैं दूसरे नंबर में किस पर होता है? कार्यशील पूंजी यानी वर्किंग कैपिटल पर। आठवां, उपयोग, व्यवहारिक उपयोगिता। Institute of chartered accountant of India, वित्तीय लेखांकन प्रमाप अमेरिका और सेबी सभी ने व्यवसाय की तरलता के दृष्टिकोण से रोकड़ रोकड़ प्रवाह विवरण को कोष प्रवाह विवरण से अधिक उपयोगी माना है। जितने भी इंस्टीट्यूट हैं चार्टर्ड अकाउंटिंग संबंधी, अकाउंटिंग के बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट जो हैं, जो अकाउंटिंग से संबंधित नियम कानून बनाते हैं, उन सभी का मानना है कोष प्रवाह विवरण से अच्छा रोकड़ प्रवाह विवरण है। रोकड़ प्रवाह विवरण को अधिक मान्यता इन्होंने दिया हुआ है।
आप इसे अपनी कॉपी में अपनी सुविधा अनुसार लिख लेंगे। इसके बाद वाली जो वीडियो होगी नियम से संबंधित एक एक पॉइंट को हम आपके लिए प्रस्तुत करेंगे। अगर कोई भी दिक्कत होती है तो आप हमें ज़रूर अवगत कराएं, आपकी सभी समस्याओं का समाधान किया जाएगा जो छात्र हमारी क्लास को ज्वाइन किए हुए हैं। इसको आप अपनी कॉपी में एक बार फिर से कहते हैं, इसके लिए इसको लिख लीजिए। अब अगली वीडियो में आपके लिए नियम लेकर आएंगे कोई।